हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है एक नया वीडियो में। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ OPPO Reno8T 5G में किस तरह से किसी भी ऐप की नोटिफिकेशन बंद कर सकते हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोहित जायसवाल, आप देख रहे हो Technical RjM। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपके मोबाइल में बहुत सारे नोटिफिकेशन आता है, अगर इस नोटिफिकेशन का आप बंद करना चाहते हैं, जैसे आप अपने मोबाइल में इंटरनेट चालू करते हो तो ऊपर से बहुत सारे ऐसे मैसेज आते हैं, जैसे कि आप चालू करते हो, जैसे कि व्हाट्सएप पे मैसेज आता है और बाकी सारे एप्लीकेशन के ज़रिए आपके मोबाइल में इतना मैसेज आ जाता है कि आपका मोबाइल हैंग करना करना शुरू हो जाता है। तो शुरू से लास्ट तक इस वीडियो में बने रहिए दोस्तों, आपको बताने वाला हूँ किस तरह से ये सारे मैसेज आप अपने मोबाइल में बंद कर सकते हो ताकि आपके मोबाइल में कभी मैसेज ना आए और आप अच्छे से अपना मोबाइल चला सके। आपके मोबाइल में एक भी नोटिफिकेशन नहीं आएगा। जैसे आप मोबाइल में इंटरनेट चालू करते हो तो कोई भी मैसेज नहीं आएगा। अगर जो आप चाहोगे, जिसको आप परमिशन दे के रखोगे वही मैसेज आएगा, उसके अलावा दूसरा कोई भी मैसेज आपके मोबाइल में नहीं आएगा। तो आपको इस वीडियो में पूरी सेटिंग बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप अपने मोबाइल में ये सेटिंग कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। आपको आ जाना है, सबसे पहले आना है आपको अपने सेटिंग के अंदर। ये रहा हमारा सेटिंग। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे दिया है ऐप मैनेजर, यहाँ पे ये ऑप्शन है ऐप मैनेजर को। ऐप मैनेजर को हम ओपन करते हैं और सबसे ऊपर दिया है ऐप लिस्ट, तो ऐप लिस्ट को ओके करते हैं। ऐप लिस्ट को खोलने के बाद दोस्तों यहाँ पे सारे एप्लीकेशन ओपन हो जाएंगे, जो भी आपके मोबाइल में एप्लीकेशन जो आप यूज करते हो, जो भी इंस्टॉल करके रखे हो। सबसे ज़्यादा मैसेज आता है इस क्रोम को, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, क्रोम पे आएंगे, ओके करेंगे। फिर यहाँ पे दिया है नोटिफिकेशन बंद करने के लिए, तो दोस्तों इस तरह से सिंपल एक बार आप क्लिक करोगे तो नोटिफिकेशन आपका बंद हो जाएगा। चलिए एक और एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन बंद करके दिखाता हूँ, फ्लिपकार्ट का। तो चलिए फ्लिपकार्ट पे हमने ओके किया, फिर यहाँ पे नीचे परमिशन वाला है, यहाँ से आपको सिंपली एक बार क्लिक कर देना है, फिर नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में बंद हो जाएगा। जो भी नोटिफिकेशन चालू है वो नोटिफिकेशन बंद हो जाएगा और आपके मोबाइल में कोई भी मैसेज नहीं आएगा। इस तरह से दोस्तों आप अपने मोबाइल में नोटिफिकेशन बंद कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसा ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। Thank you so much दोस्तों।